हेलो डियर स्टुडेंट हम स्टाट कर ले हैं क्लास 7 थे साइन्स एक निव चाप्टर चाप्टर 13 मोशन एंड टाइम फॉम दी एंसी एर्टी बुक तो हम स्टाट करते हैं मोशन एंड टाइम के बारे में इन क्लास 6 थे यू लर्न अबाउट डिफरेंट टाइपस अफ मोशन आप क्लास 6 में थे तब आपने डिफरेंट तरह के मोशन के बारे में पढ़ा होगा अलग अलग तरह के होते हैं स्ट्रेट लाइन मोशन होता है सर्कुलर मोशन होता है पिरियोडिक मोशन होता है ना जैस कि that the could be longest straight line, straight line मतलब सीधे, इस तरह का जो motion है, मतलब हम सीधी line में move कर रहे हैं, तो straight line, circular मतलब हम जब circle में move करते हैं, तो इस तरह का motion circular होगा, periodic मतलब एक ही पात पे बार-बार motion, जैसे जो आपने देखा होगा, जूला, swing जो होता है, वो एक ही पात पे बार-बार movement करता है, पर्टिकुलर टाइम बाद motion, जो है, वो repeat होता है, तो इस तरह का motion क्या कहलाता है, periodic motion, can you recall these three types of motion, आपको याद नहीं है, तीनों तरह के motion, मैंने आपको भी बताया भी, table 13.1 gives some common example of motion, identify the type of motion in each case, आपको कुछ examples दिये हैं, common motion के, आपको type of motion जो है, उसमें से identify करना है, कि कौन से तरह का है, तो soldiers नहीं मार्च पास, यह कौन सा होगा, straight line motion होगा, bullet card moving on a straight road, bullet card straight road पर move कर रहे हैं, तो यह भी straight line motion होगा, फिर hands of athlete in a race, hands of athlete, जो होगा, वो कैसा होता है, periodic, ऐसे, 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 ऐसे होता है, तो हाथ जो हैं, वो periodic motion में होते हैं, फिर a paddle of bicycle in a motion, paddle जो होते हैं, bicycle के, वो circular motion में होते हैं, गोल-गोल-गोल गूमते हैं कि ने, फिर motion of earth around the sun, आर्थ का जो motion होता है, sun के चारों तरफ, वो कौन सो होगा, periodic motion, एक particular time के बाद वो motion repeat होता है, तो periodic motion है, ठीक है, फिर motion of swing, periodic motion होगा, motion of pendulum, it is also a periodic motion, तो यह हमने different type of motions देखे, it is common experience that the motion of some object is slow, while data somehow object, others is fast, यह general ही देखा गया है कि जब object move करते हैं, तो कुछ object तो slow motion में दीरे-दीरे चलते हैं, और कुछ object जो होते हैं, वो बहुत ही तेजी से चलते हैं, तब हम देख रहे हैं, slow or fast, slow or fast क्या है, we know that some vehicles move faster than the other, हम जानते हैं, कुछ vehicles जो होते हैं, दूसरे vehicles के comparison में तेजी से move करते हैं, even the same vehicles may move faster or slower at different time, यहां तक कि हम same उससे गाड़ी से चल रहे हैं, तो कभी हम उस गाड़ी को slow कर लेते हैं, कभी उस गाड़ी को तेज कर लेते हैं, make a list of 10 objects moving along a straight path, आपको क्या करना है, 10 object की list बनानी है, moving object की, जो straight path में चलते हैं, है न, group the motion of these objects as slow as fast, और उन object को slow है, fast है, इसमें grouping करनी है, how did you decide which object is moving slow and which one is moving fast, कैसे आप decide करोगी कि कोई object जो है, वो धीरे चल रहा है, और कौन जो है, वो तेजी से चल रहा है, ठीक है, if vehicles are moving on a road in the same direction, we can easily tell which one is them, is moving faster than the other, अब माली जी, दो vehicle एक ही direction में चल रहा है, तो हम easily बोल सकते हैं कि कौन सो object तेजी चल रहा है, और कौन सा दीरे, जो आगे निकल गया, वो तेज है, जो पीछे रहे गया, वो दीरे चल रहा है, let us look at the motion of vehicles moving on the road road फे चलने वाले vehicles को क्या करना है, ध्यान से देखना है, ध्यान से देखके आपको ये पता लग जाएगा कि कौन सा object धीरे चल रहा है, और कौन सा तेज चल रहा है, आप गाड़ी से जाते हैं, बस से जाते हैं, और टो से जाते हैं, तो आप देखते होंगे, बहुत सारे दूसरे vehicles जो हैं, वो आपको overtake करते हैं, मतलब आपकी जिस vehicles में हैं, आप उससे आगे निकल जाते हैं, तो आगे निकल जाते हैं, तो क्यों निकल जाते हैं, क्योंकि वो जो हैं, वो तेजी से move कर रहा है, फिर हमारे activity 13.1, look at figure 13.1, it shows the position of some vehicles moving on a road in the same direction at instant of the time, अब देखो ये 13.1 में क्या है, same direction में move कर रहे हैं, कुछ अलग-अलग time interval में, ठीक है, now look at the figure 13.2, it shows the position of same vehicles after some time, अब 13.2 में क्या है, ये कुछ vehicles जो हैं, वो कुछ time बात पता लगें, तो देखो, यहां पे ये जो गाड़ी थी, ये सबसे पीछे थी, है ना, ये गाड़ी, अब ये आगे निकल आई है, ये green वाली, देखो न, ये पीछे बीच में थी, ये आगे निकल आई है, ठीक है, उसके बाद red वाली तो उसी position पे ही green भी, बस ये green जो है, ये आगे निकल के आगई है, और brown car हमें कहीं दिखाई नहीं दे रही है, मतलब क्या है ये वाली जो car है, ये हमें कहीं दिखाई दे रही है, क्या नहीं दे रही है, मतलब अलग-अलग तरह क slowest of all आपको यह देखके बताना है कौन सा vehicle जो है वो तेजी से सबसे तेज move कर रहा है और कौन सा सबसे slow. The distance moved by the objects in a given interval of time can help us to decide which one is faster or slower. एक particular time period में हम देखें object कितना move कर रहा है और उस distance को देखके हम बता सकते हैं कौन सा object में कितने कम time में कितने distance travel की है कि कौन सा object move है या fast है. For example, can you imagine that you have gone to see all of your friend at your bus stand? है ना आपने देखा होगा जैसे मालीजी आपके friend आपको see off करने है bus stand से. Suppose you start paddling your bicycle at the same time as the bus begins to move the distance covered by you five minutes would be the smaller than that covered by the bus. Would you say that the bus is moving faster than the bicycle? अब माल लीजीए आप cycle से bus के आगे चल रहे हैं तो क्यों होगा पांच मिनट में आप cycle से जितनी travel करोगे distance bus उससे कई ज्यादा कर लेगी. मतलब कि bus जो है वो fast move कर रही है और bicycle slow. इसके आगे का हम next video में देखेंगे आप ये अडियो ध्यान से देखिए कोई भी doubt कोई भी problem होने पर मुझसे पूछ सकते हैं एक बार book जरूर read करिएगा keep study keep watching thank you so much